ग्नेज चतुर्थे के दिवस लोग अपने गरों में और मंदरों में ग्नेज जी की मूर्ती स्तापित कर उनकी पूजा अर्चना करते हैं वो साथ दिन अपने गर में महमान बना कर उनकी सेवा करते हैं दिन रात ग्नेज जी की पूजा अर्चना चलने के पश्चाथ साथ दिन के बाद ग्नेज जी को विदा करने हेतु उन्हें बहते पानी में विसर्जित किया जाता है शेहर में गनेश भक्तों का सलाब देखनों को मिला जहां अपने गरों और मंदरों में स्तापिद गनेश जी की मूर्ती को वहनों में सजा कर शेहर से शोबा यात्रा निकालते हुए बजनों पर नाचते गाते लोगों नी गनेश जी की मूर्ती को बहते जल में विसर्जित किया एक मानिता के उन्सार गनेश जी इन दिनों अपने बाई कार्थिके के गर महमान बन कर पहुँचे जहां जब वैवापिस जाने लगे तो लोग उनको रोकने लगे पर गनेश जी को जाना था इसलिए लोगों ने उन्हें हर साल उनके गर आने की विंती कर उन्हें विदा किया इसी मानिता के उन्सार गनेश जी मेमान के तोर पर अपने भक्तों के गर आते हैं और उनकी दुख तकलिफे चिंता अपने साथ लेकर जाते हैं झाल झाल झाल